सब्सक्राइब करने के बाद घंटा दबाएँ ताकि आप दूसरा अपडेट घंटा के।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में आपका। तो भाई साहब, कुछ न्यूज आज फिर लेकर आ गए हम। न्यूज क्या है, एक पन्ना है आपके सामने। और दोस्तों मैं आपको बता दूँ, ये पन्ना नहीं, ये बहुत सारे लोगों की तमन्ना है। पन्ना नहीं है ये, बहुत सारे लोगों की तमन्ना है ये। तो चलिए थोड़ा सा पढ़वा देते हैं आपको दोस्तों। इसमें लिखा हुआ है high court, high court of Rajasthan Jaipur. तो दोस्तों मैं आपको सीधे शब्दों में बता दूँ, मतलब ये कोई याचिका है, पेपर की जो घपलेबाजी है उसको उजागर कैसे किया जाए हाई कोर्ट के जरिए। तो ये मतलब जो इनमें बहुत सारे नाम मैं आपको पढ़ के सुनाऊँगा तो फिर आप काफ़ी टाइम लग जाएगा। मैं चाहता हूँ आपका टाइम भी ना लगे और आपको पूरी बात धड़ाम से समझ में आ जाए, धड़ाम से, कि लीला आखिरकार क्या है, व्हाट इज द लीला। वैसे भगवान कृष्ण लीला करते थे पहले, लेकिन आजकल भी बहुत सारी लीला हो रही है। तो दोस्तों लीला कुछ नहीं है इसमें, इसमें आपको साफ-साफ शब्दों में समझाऊं मैं कि ये मतलब हाई कोर्ट में कुछ लगाया गया है कृषि पर्यवेक्षक अभ्यर्थियों द्वारा कि भाई हमें जो ये भर्ती हुई है ये समझ में नहीं आई, इसमें घपले हुए हैं, इसमें नकल चली है और इसमें पेपर आउट हुआ है। तो वो पहुँच गए हाई कोर्ट के पास, उन्होंने वकील से मिले, कुछ और मिले, कुछ दिमाग लगाया, कुछ कुछ किया और फिर ये याचिका लगा दी। तो लीला तो ये है। हालाँकि अभी कोर्ट का कोई निर्णय डिसीजन नहीं आया है कि भाई आपने सही कहा या क्या कहा, अभी तक कुछ कोर्ट का कोई निर्णय नहीं आया भर्ती पर, कृषि पर्यवेक्षक भर्ती पर अभी तक तो कोई निर्णय आया नहीं है। निर्णय आएगा उस दिन मैं बता रहा हूँ आपको, Zee News Rajasthan, ETV Rajasthan और दो चार समाचार पत्र हैं, जैसे मैं जानता हूँ राजस्थान पत्र का है शायद, वो भी चलता है राजस्थान, दैनिक भास्कर भी है अगर थोड़ा बहुत तो, तो उनमें कोई दो चार लाइनें आपको लिखी मिल जाएँगी कि आर एस एस स्टे लग गई है और हाई कोर्ट ने R S S M B board से जवाब मांगा है, इसको रोक दिया जाए परिणाम को। लेकिन आपको बता दूँ अभी तक कोई स्टे नहीं आई है, आएगी फिर हम ऐसे ही आप बकवास कर रहे हैं, ऐसी थोड़ी बकवास और करेंगे किसी दिन अगर आई तो। वैसे भी अगर नहीं आई तो फिर हम और वीडियो बना बना के आपको बकवास करते रहते हैं, बट अभी तक कोई स्टे आई नहीं है। तो भाई साहब ये पन्ना वैसे कोई खास नहीं, अंग्रेजी में लिख रहा है, अंग्रेजी मेरी थोड़ी सी कमजोर है, चलो फिर यार मैं थोड़ी सी अंग्रेजी आपको बता देता हूँ। इसमें लिख रहा है, क्या लिख रहा है भाई, इसमें अंग्रेजी है, the state of Rajasthan through its secretary and commissioner department of agriculture Pant Krishi Bhawan Rajasthan Jaipur. मतलब ये कंप्लेंट करिए, इनके खिलाफ करिए और जो R S S M B board है उसके खिलाफ करिए। और <clears throat> और इसमें खैर जो कंप्लेंट किया होगा वो काफ़ी काफ़ी, अभी तो इस छोटा सा पन्ना आपके सामने मतलब ये व्हाट्सएप पे आ गया था ऐसे उड़ता उड़ता, तो मैंने आपको बता दिया भाई ये है, मतलब प्रक्रिया चालू है, मतलब तमन्नाएँ हैं, तमन्ना ये है कि भर्ती में जो, जो भी मतलब ऊधम दंगा हुआ है इस भर्ती में उसको प्रूफ के साथ साबित कर दिया जाए कि हाँ भाई ऐसा इसमें हुआ है, तो इस कारण से इस भर्ती को रद्द कर दिया जाए। मतलब ऐसी तमन्ना है। देखिए, मैं नहीं कहता कि हर तमन्ना पूरी हो, मैं ये भी नहीं कहता कि भाई तमन्ना आपकी पूरी ना हो। मैं किसी के पक्ष या विपक्ष में बात नहीं कर रहा, आप समझते होंगे मेरी आदत को। पक्ष या विपक्ष नहीं ले रहा मैं किसी का। भाई मैं तो ये कह रहा हूं, मतलब मतलब तमन्ना, मतलब भरपूर कोशिश यहां पर रहेगी कि न्याय मिल जाए बस। अब चाहे न्याय कैसे भी मिले, संतुष्टि मिल जाए कि हाँ भाई ये भर्ती ईमानदारी से हुई है। और दोस्तों मैं बता दूं, बहुत ज़्यादा संदेह है इस भर्ती पर। भाई साहब आप, मैं बता रहा हूं, दो स्टूडेंट बात करते हैं, उनकी बातों को सुनना आप कृषि पर्यवेक्षक वालों की, आप कहोगे वास्तव में यार बहुत बड़ा घपला हुआ है। हालांकि अभी तक इसके कोई पक्के स्पष्ट सबूत स्पष्ट सबूत शायद मिल गए होंगे, लेकिन अभी तक वो मान्य नहीं किए गए हैं। एसओजी ने भी थोड़ा बहुत पकड़ा था भाई, उन्होंने भी अपनी धर पकड़ कर दी थी एसओजी वालों ने कि यार साथ पकड़ लिए धड़ाधड़, फिर क्या, फिर छोड़ दिया यार, वो कोई सबूत ही नहीं मिला बताया, ऐसे कह रहे थे। अखबार वाले भी कह रहे थे यार पता नहीं, ज़्यादा जानकारी तो मेरे को है नहीं, आपको जानकारी हो तो नीचे कमेंट्स में कमेंट्स बॉक्स कर दें भाई नीचे कि भाई उन एसओजी वालों ने क्या किया था। हमें तो वैसे ऐसे ही लगा था कि यार कुछ मिला नहीं था उनके पास। तो भाई क्या हुआ ये तो सब कहते हैं ना अंधे, मतलब सारी बातें अब कोर्ट में कुछ देखो हो जाए तो पता चलेगा, नहीं तो वैसे रिजल्ट विजल्ट तो मैं बता रहा हूँ आपको इस भर्ती का आना है भाई, आएगा, अभी जल्दी आ जाएगा, ऐसे मतलब गुप्त सूत्र बता रहे हैं। मुझे भी यार तो आप लोगों की तरह पता चलता है, मैं कोई अंतर्यामी नहीं हूँ। आप सोच रहे हो ये को K P L B P L ये कौन सा मतलब कोई अंतर्यामी बन के बैठा हुआ, भाई ऐसे ही कोई बता देता है, मैं आपको बता देता हूँ। अब दोस्तों थोड़ा सा बात कर लेते हैं cut off क्या रहेगी। सबसे बड़ा मुद्दे का विषय यही बन रहा है कि ये cut off कितनी जाएगी। एक तो यार पेपर सरल है, ऊपर से फिर नेगेटिव भी बहुत हैं। कुछ लोग तो ये कह रहे हैं यार सत्तर पचहत्तर से जर्नल ज़्यादा भाई साहब नहीं जाएगी। एक भाई अरे यार इतना सरल है पेपर है, अस्सी तो जाएगी जर्नल की। तो मतलब ऐसे आंकड़े लगाए जा रहे हैं, मैं आपको बता देता हूँ। वैसे दोस्तों कुछ आंकड़े मैंने भी लगाए, मैंने फ़ोन किया मेरे एक दोस्त को, दोस्त था काफ़ी जयपुर वयपुर में रहा था, कोचिंग सोचिंग की थी, काफ़ी नेटवर्क था, थोड़ा अच्छे अच्छे मतलब ग्रुप भी था उसका पढ़ने वालों का। तो मैंने फ़ोन मिलाया भाई उसको, फ़ोन मिलाया, घंटी लग रही थी, तेरे चेहरे से नज़र नहीं हटती, नजारे हम क्या देखें, मतलब ये रिंगटोन थी। और जियो वाले आजकल रिंगटोन फ्री में दे रहे हैं तो हर कोई लगा लेता है और रोज़ रोज़ नहीं बदल रहे हैं, तो उसकी रिंगटोन थी ये, चलो कोई बात नहीं, छोड़े। तो मैंने उसको फ़ोन किया, मैंने कहा नमस्ते भैया जी। बोले नमस्ते। अब दोस्तों पढ़े लिखे लोग होते हैं उनसे ऐसे ही बात करनी पड़ती है, थोड़ा तमीज़ वमीज़ से। हालांकि मुझमें इतनी ज़्यादा तमीज़ है नहीं, बट फिर भी मैं थोड़ा सा पढ़े लिखे लोग हैं, सम्मान करना पड़ता है। मैंने कहा भैया जी नमस्ते। मैंने कहा कौन बोल रहा हूँ? मैंने भाई कप्पू बोल रहा हूँ। अच्छा बताइए क्या काम है आपको? मैंने कहा सर जी ये पूछ रहा हूँ ये कट ऑफ क्या रहेगी आपके हिसाब से? उसने बोला कि भाई आपको एक बात बता दूँ। मैंने कहा हाँ बता दो। बोला मेरे साथ दो तीन लड़के पढ़ते थे। अच्छा पढ़ते थे, ठीक है। तो उसने बताया कि भाई वो कोचिंग में भी काफ़ी होशियार थे, उनकी सेकंड रैंक थर्ड रैंक आती थी। और वो लाइब्रेरी होती है जयपुर में, आजकल लाइब्रेरी में बच्चे जाते हैं पढ़ने, मैं तो कभी गया नहीं वैसे, पर बताते हैं कि वहाँ पे मतलब ऐसे साइलेंट जोन होता है और बढ़िया वातावरण होता है पढ़ने के लिए। वैसे मुझे, मैंने भाई कभी मैं गया नहीं, लेकिन वहाँ पर ऐसा बताते हैं कि वहाँ पे लाइब्रेरियों में अच्छा मतलब बहुत ज़्यादा पढ़ाई की जाती है। तो भाई वो बंदा कोचिंग भी की थी उसने, कोचिंग के बाद उसने और पिछले दो साल से तैयारी कर रहा था। सबसे पहले मैं आपको जो ध्यान रखने योग्य बात है कि वो बंदा पिछले दो साल से तैयारी कर रहा था। ऐसे और भी बंदे थे, डबल यू का एग्जाम भी शायद बता रहे थे कि उसने पास कर लिया था, बीएससी एग्रीकल्चर भी था दोस्तों, और तो काफ़ी तैयार थी। लाइब्रेरी में रात को दस बजे तक बोले थे, वो मेरा दोस्त बोल रहा था कि भाई बैठा रहता है। तो ऐसा कुछ मतलब काफ़ी इंटेलिजेंट था, यानी सबकी नज़रों में था कि ये बंदा आपके बाद नाइन्टी क्रॉस करेगा सुपरवाइजर में। चलिए दोस्तों, रिजल्ट आ गया, वो सॉरी पेपर दे लिया उसने। उसके बाद उससे पूछा गया भाई कितने क्वेश्चन सही बैठ रहे हैं, उससे पूछा भाई मेरे पचासी सही बैठ रहे हैं। दोस्तों जब पेपर लगा था उसके बाद, उसके बाद दोस्तों आंसर की आई। आंसर की आने के बाद जनाब के शायद पैंसठ के समथिंग वो आ गए थे कि जो मेरे पैंसठ ही सही बैठ रहे हैं। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं ऐसा भी कुछ होता है। देखिए हम आंकड़े क्या लगाते हैं, पूछ पूछ के लगाते हैं, और कोई भी आजकल ना सब झूठ है साले <laughs> यानी कि कोई सही नहीं बताता कि भाई मेरे ये सही है, ये सही है, ये सही है, सब बताते हैं। या तो होशियार लोग तो जिनके ज़्यादा नंबर आते हैं वो तो शायद हो सकता है कम बताएं क्या तो रिजल्ट को, और कुछ लोग होते हैं वो ज़्यादा बता के चलते हैं। तो दोस्तों वैसे जो एक्चुअली अगर रियलिटी देखी जाए ना इस इस पेपर के हिसाब से, तो मैं बता देता हूँ आपको मेरिट क्या रहेगी। तो दोस्तों मेरिट के कुछ आंकड़े ये हैं। पता है ये आंकड़े कब हैं दोस्तों? ये आंकड़े तब हैं जब चलो थोड़ा बहुत मान लो पेपर लीक हो गया होगा, पचास सौ सीट पेपर लीक होने से अगर घिरी होंगी तो उम्मीद कर लो आप इतनी मेरिट जनरल की सतहत्तर से अस्सी जा सकती है परसेंटेज, ठीक है जी, और बहत्तर से पचहत्तर जा सकती है परसेंटेज आपकी ओबीसी की, और सत्तर से बहत्तर जा सकती है दोस्तों आपकी एससी की। दोस्तों ये सारे मेल कैटेगरी के हैं, कोई भी फिजिकल हैंडीकैप किसी भी फीमेल को, क्योंकि हमें पता ही नहीं फीमेल का हमें भाई आंकड़ा नहीं है, अब कहाँ से दे यार, झूठा आंकड़ा तो हम दे नहीं सकते क्योंकि हमारे पास फीमेल है ही नहीं।
मतलब फीमेल की जानकारी नहीं है यार। <laughs> और दोस्तों अड़सठ से जो सत्तर परसेंट है वो हो जाएगी एसटी की। भाई साहब ये पता है घिलमिल है, मतलब भाई पेपर ऐसे थोड़ा बहुत लीक हो गया, कुछ बच्चों होंगे जो घपलेबाजी में आके जो अपना सिलेक्शन पा जाएँगे तो वो क्या थोड़ा मेरिट को बढ़ा देते हैं। ईमानदार लोग तो ईमानदारी से करते हैं भाई, वो बिल्कुल मेरिट को ज़्यादा नहीं बढ़ाते। तो दोस्तों अगर ये घपलेबाजी चली होगी तो भाई थोड़ा सा इतना मेरिट जा सकती है भाई। तो अब घपले, अब महा घपलेबाजी चली होगी तो मैं बता दूँ जर्नल अस्सी क्रॉस कूदेगी, अस्सी बयासी कूद जाएगी जर्नल, और जो ओबीसी है वो सतहत्तर से अस्सी पा जाएगी, और जो एससी है वो बहत्तर से पचहत्तर पा जाएगी, एस सी एस टी दोनों। अगर दोस्तों घपलेबाजी, महाघपलेबाजी इसमें चली होगी तो उसके हिसाब से ही दोस्तों ये क्या है, आपसी बातचीत है, ऐसे ऐसे बात करते हैं स्टूडेंट्स कि भैया अगर पेपर लीक ना हो होगो तो भाई मेरिट पचहत्तर चल जाएगी जर्नल की, और थोड़ा बहुत कम कम लगा के जर्नल ओबीसी एससी की चल जाएगी। और यार पेपर लीक हुए होगो तो भैया फिर तो भाई हमें ही कहा, मतलब ऐसे बात करते हैं जो नॉर्मल स्टूडेंट्स हैं। मैं भाई आपको ज़्यादा ज्ञानियों की बात नहीं बता रहा हूँ, जो मतलब नॉर्मल हम जैसे लोग हैं यार, छोटे मोटे ऐसे ही बात करते हैं वो। कुछ लोग ज़्यादा ज्ञानी होंगे वो कहेंगे यार पता नहीं कैसे क्या, तो कुछ नहीं, मेरिट इतनी जाने की संभावना है। मैं आपको बताता हूँ, काफ़ी सर्वे वर्वे सब कुछ कर लिए यार, तब जाके बता रहे हैं भाई। फिर भी अब थोड़ा बहुत हो जाए ऊपर नीचे, उसका आराम रखवा रहा है। रिजल्ट भी वैसे जल्दी आ जाएगा, ज़्यादा टाइम नहीं लगने वाला है। गुप्त सूत्रों के हिसाब से बता रहा हूँ मैं आपको, बता रहे हैं कि अप्रैल में रिजल्ट रिजल्ट आ जाएगा। और हाँ एक खबर बता दूँ आपको, जो ये इसका सात अप्रैल को इसका रिजल्ट आने वाला है एलडीसी का, एलडीसी का रिजल्ट आने वाला है सात अप्रैल को। इसका एक अप्रैल को जारी होना था, लेकिन चुनाव आचार संहिता की वजह से कुछ सात अप्रैल को उसको जारी किया जा रहा है। जी न्यूज़ की रिपोर्ट है दोस्तों। तो जल्दी ही रिजल्ट कृषि पर्यवेक्षक का भी आ जाएगा। और आप तब तक क्या करें, मजे लो, टेंशन वेंशन मत लो यार, जो होगा जो हो जाएगा, है ना। मेरी वीडियो देखा करो, वास्तव में आप नीचे कमेंट्स करा करो बड़े बड़े कि भाई साहब मजा आ गया, ज़िंदगी झंड हो गई, या फिर ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा आनंद आ गया, ऐसे कमेंट्स करा करो। मैं दो चार पाँच वीडियो आपको ऐसे बना दूंगा मज़े लेने वाली, तो आपको टेंशन नहीं होगी।